नमस्ते, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का खेती किसानी यूट्यूब चैनल पर। किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम आपके लिए दो ऐसे ट्रैक्टर का कंपैरिजन लाए हैं जिनको लेकर काफ़ी सारे किसान भाइयों के मन में कंफ्यूजन होता है और सवाल होते हैं कि कौन सा ट्रैक्टर किस मामले में अच्छा है। तो आज हम आपको महिंद्रा के अर्जुन नोवो 605 DI और कुबोटा के एम यू पचपन जीरो एक का कंपैरिजन बताने वाले हैं और बताने वाले हैं कौन सा ट्रैक्टर किस मामले में अच्छा है। तो वीडियो को पूरा देखें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब ज़रूर करें। किसान भाइयों, सबसे पहले जानते हैं किस ट्रैक्टर का इंजन है ज़्यादा बेहतर। तो कुबोटा के पचपन जीरो एक में आपको मिलता है पचपन हॉर्स पावर का चार सिलेंडर इंजन, जो लगभग तेईस सौ इंजन आरपीएम पर अपनी पचपन हॉर्स पावर की ताकत को जनरेट करता है। वहीं अर्जुन नोवो की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको संतावन हॉर्स पावर का चार सिलेंडर इंजन मिलता है, जो लगभग 2100 इंजन आरपीएम पर आपको अपनी पूरी संतावन हॉर्स पावर की ताकत को जनरेट कर देता है। यानी कि अर्जुन नोवो में दो एचपी आपको ज़्यादा मिलेगी। इंजन सीसी की बात करें तो कुबोटा के चौबीस सौ चौंतीस सीसी की कैपेसिटी वाला दमदार इंजन मिलेगा। वहीं अर्जुन नोवो में आपको पैंतीस सौ इकतीस सीसी का इंजन मिलेगा, जो कि कुबोटा के एम यू पचपन जीरो एक से काफ़ी ज़्यादा है। इससे ये पता चलता है कि जो कुबोटा है वो आपको थोड़ी कम पावर देगा, वहीं अर्जुन नोवो आपको ज़्यादा पावर जनरेट करके देगा। उसी के साथ अगर एयर क्लीनर की बात करें तो दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको ड्राई टाइप के ड्यूअल एलिमेंट वाले एयर क्लीनर दिए जाते हैं। चलिए अब बात करते हैं ट्रांसमिशन सिस्टम की। दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको नए ज़माने के सिंक्रो शटल यानी कि सिंक्रोमेश गियर बॉक्स दिए जाते हैं, जो कि गियर बदलने में काफ़ी आसान होते हैं। कुबोटा के एम यू पचपन जीरो एक में आपको आठ फॉरवर्ड और चार रिवर्स वाला गियर बॉक्स दिया जाता है, जो कि साइड शिफ्ट होता है। उसी के साथ अगर अर्जुन नोवो की बात करें तो इसमें आपको पंद्रह फॉरवर्ड और तीन रिवर्स वाला गियर बॉक्स दिया जाता है। उसी के साथ इसमें आपको एक सिंक्रो शटल लीवर मिलता है, जिससे आप पंद्रह रिवर्स गियर्स भी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोनों ही ट्रैक्टर्स की तुलना की जाए तो जो अर्जुन नोवो है वो ज़्यादा बेहतरीन और ज़्यादा स्पीड के साथ आपको उपलब्ध होता है। उसी के साथ अगर क्लच की बात की जाए तो दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको डबल क्लच दिया जाता है, यानी कि पीटीओ के लिए अलग से क्लच आपको मिलता है, जिससे पीटीओ चालित उपकरण आसानी से आप चला सकते हैं। अब बात करते हैं ट्रैक्टर के स्पीड की। तो कुबोटा का एम यू पचपन जीरो एक आपको आगे 31 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा सकता है। वहीं यह ट्रैक्टर पीछे की ओर 13 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा सकता है। अगर हम बात करें अर्जुन नोवो 605 की, तो यह ट्रैक्टर तैंतीस पॉइंट दो थ्री किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आगे की ओर जा सकता है। उसी के साथ इस ट्रैक्टर को आप सत्रह पॉइंट सात दो किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से पीछे भी ले जा सकते हैं, यानी कि स्पीड के मामले में अर्जुन नोवो ज़्यादा बेहतर है। अब बात करेंगे पावर टेक ऑफ यानी कि पीटीओ के बारे में, जो कि काफ़ी ज़रूरी है किसी भी किसान भाई के लिए। एम यू पचपन जीरो एक की बात करें तो इस ट्रैक्टर में आपको 540 आर पी एम वाली स्टैंडर्ड पीटीओ मिलती है। उसी के साथ 750 इकोनॉमी पीटीओ और रिवर्स पीटीओ इसके अंदर आपको मिलती है। उसी के साथ अगर अर्जुन नोवो की बात की जाए तो 540 आरपीएम वाली स्टैंडर्ड पीटीओ इसके अंदर मिलती है। उसी के साथ 540 आरपीएम इकोनॉमी पीटीओ और रिवर्स पीटीओ मिलती है। लेकिन अगर पीटीओ एचपी की तुलना की जाए तो जो अर्जुन नोवो है इसके अंदर आपको पचास दशमलव तीन एचपी की पीटीओ मिलती है। वहीं कुबोटा की बात की जाए तो सैंतालीस हॉर्स पावर की पीटीओ मिलती है, यानी कि अर्जुन नोवो में आपको लगभग तीन एचपी ज़्यादा ताकत मिलेगी, जो कि इस ट्रैक्टर को काफ़ी अच्छा बनाती है पीटीओ के मामले में। उसी के साथ अब बात करेंगे हाइड्रोलिक्स की। हाइड्रोलिक में अर्जुन नोवो 605 DI में आपको 2200 किलो की लिफ्टिंग कैपेसिटी वाली हाइड्रोलिक मिलती है, जो कि श्रेणी में काफ़ी अच्छी है। उसी के साथ अगर कुबोटा के पचपन जीरो एक में आपको 2100 किलोग्राम की वजन क्षमता उठाने वाली हाइड्रोलिक मिलती है। दोनों ही ट्रैक्टर्स में एडीडीसी टाइप की हाइड्रोलिक आपको उपलब्ध होती। तो अब बात करेंगे ब्रेक्स की। दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको अच्छी एक्यूरेसी वाले ऑयल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक्स मिलते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा वर्क करते हैं। अगर एक्सल की बात की जाए पिछले पहिए की, तो प्लेनेटरी ड्राइव यानी कि एपिसाइक्लिक रिडक्शन वाला एक्सल दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको मिलता है। लेकिन अर्जुन नोवो में आपको कोई भी ग्रीसिंग पॉइंट नहीं मिलता है, यानी कि इसके अंदर आपको कोई भी ग्रीस करने की ज़रूरत नहीं होती। जबकि कुबोटा में आपको सिंगल पॉइंट ग्रीसिंग मिलता है, यानी कि इसके अंदर आपको एक जगह पर ग्रीसिंग करनी होती है। इस मामले में अर्जुन नोवो जो है वो काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं दोनों ही ट्रैक्टर्स के टायर साइज़ की, तो दोनों ही में दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको फ्रंट में सात पचास सोलह के टायर मिलते हैं। उसी के साथ पिछले टायर सोलह नौ अट्ठाईस के दोनों ही ट्रैक्टर्स में आपको मिलते हैं। इनमें कोई भी फ़र्क नहीं है। फ्यूल टैंक कैपेसिटी की बात करें तो अर्जुन नोवो में आप छाछठ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है। वहीं कुबोटा के पचपन जीरो एक में आपको पैंसठ लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी मिलती है।
तो किसान भाइयों, अगर हम बात करें ओवरऑल कि कौन सा ट्रैक्टर आपके लिए अच्छा है, तो मेरे हिसाब से टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के हिसाब से और नए ज़माने की खूबियों के हिसाब से अर्जुन नोवो 605 DI आपको ज़्यादा बेहतरीन रहेगा, क्योंकि इस ट्रैक्टर के अंदर आपको ज़्यादा स्पीड्स मिलती है, ज़्यादा पीटीओ पावर मिलती है और इंजन भी इसका ज़्यादा ताकतवर है कुबोटा के 5501 से। तो तीनों ही मामले में जो कि बहुत ही मेन होते हैं और हाइड्रोलिक्स के मामले में भी काफ़ी बेहतर है ये। कैसा लगा आपको वीडियो हमें ज़रूर बताएं कमेंट करके, और आपकी राय भी हमें बताएं कि कौन सा ट्रैक्टर आपके हिसाब से सही है। तो धन्यवाद, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।